ये गाईज, विल्कम डुमाई चानल गाईज, इस वीडियो में हम हिस्ट्री से रिलेटर जो इंपॉर्टेंट कोश्चन्स है, जो आपके एक्जाम के पॉइंट अफ्यू से बहुत जादा इंपॉर्टेंट है, उनको हम इस वीडियो में डिसकस करेंगे, और सिर्फ और सिर हिस्ट्री की क्यों के कोश्ट्राइब करेंगे साल जसे आपको कोई अफ़ंव ना हो, इस आपका सेट पार्त है, ऊठैक क्सित कहाई को पीड इंट्रेंस एक्जाम के पॉइंट आफ यूसे कौन कौन सी important questions है पहले question पर focus करते हैं तो जो आपका पहला question दिया हो उसे पूछ रहा है कि खजुराहों का कंदरिया महादेव मंदिर जो है वो किसने बनवाया है option आपके पास परमार चेदी राष्ट रूकूर्ट या च इसमें बताएगे कि इस right option कौन सा होजाएगा तो जो आपका D option और करेक्ट हो जाएगा कि जो खजुराहों का कंदरिया महादेव मंदिर है वो चंदेल सास को ने बनवाया था तो यह D option करेक्ट है फिर पूछ रहा है कि चोलों का राज किस छेत्र में फैला था यानि जो च right option कौन सा हो जाएगा तो यहां आपका D option साही हो जाएगा कि जो कोरो मंदल तट है दक्कन के कुछ भाग वहां तक चोलों का राज फैला हुआ था तो यहां आपका D option करेक्ट हो जाएगा फिर पूछ रहा है कि मिनाच्छी मंदिर जो है वो कहां इस्थित है तंजोर में मे इसमें से कौन सा सही हो जाएगा तो यहां आपका C option सही है मिनाच्छी मंदिर मदुरई में इस्थित है तो यहां आपका C option अग्दम करेक्ट हो जाएगा इसकुशन देखते हैं इसकुशन में क्या रहा है कि भारती दर्शन की प्रारंभीक साखा कौन सी है कई सारी इसमें मालवा का चारवाग तो चार ऑप्षन है आपके पास और आपको बताना है कि भारती दर्शन की प्रारंभीक साखा ओंसी थी तो राइट ऑप्षन बताए काौन सा हो जाएगा तो यहां आपका option करेक्ट हो जाएगा कि जो सांखे दर्शन है भारती दर्शन की प्रा सकने जीता है यह आपको बताना है ओप्शन देख लेते हैं कि कौन-कौन से ओप्शन दिये हुए है तो यहां जो आपको ओप्शन गीवेन है वो है हर्ष, इशकंदगुप, विक्रमादित, चंदगुप मौर तो बताएं इनमें से कौन से सही हो जाएगा यहां आपको जो राइट ओप्शन है वो है चंदगुप मौरे जो मौरे वन्स के सासक थे और इन्होंने मौरे वन्स की इस्थापना भी की थी किसने चंदगुप मौरे ने और इन्हों ने ही पहली बार महाराज गुजराद और मालवा का जो छेतर है वो पहली बार जीता था यहां आपका D option correct हो जाएगा इस question देखते हैं इस question में कहा रहा है कि कुशाण सासक कनिश्क का राजय भिशेक किस्टन में हुआ यहां जो कुशाण बंश के सासक थे कनिश्क बहुत ही famous सासक रहे हैं यह कुशाण बंश के तो वही पूछ रहा है कि इनका जो राजबिशेक हुआ था वो किस्टन में हुआ था इसमें से राइट आप्शन कौन सा हो जाएगा तो यहां आपका राइट आप्शन है वो है आप्शन नमबर डी इसमें इनका राजबिशेक हुआ था निश कुशन देखते हैं इस कुशन में गया रहा है कि साची का इस्टूप किस सासक ने बनवाया था अभिमिसार ने असोग ने हशवर्धन या पुश्यमित्र ने तो यहां आपका राइट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि जो साची का इस्टूप है वो अशोग ने बनवाया था और यह किस वंस के सासक थे यह आपको बताना है असोग मौरी मौरी वंस के सासक थे और इनके हो जाएटे आपने सुना होगा बहुत ही फेमस सब्द है और पूछ राइट कि कहां से लिया गया है मनुश्मित्र से भगवत गीता से रिगवेश से मुंद को अपनी साथ से यहां आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा कि जो सत्त्मे हो जाएटे हैं यह मुंद को अपनी सा यह मुंदक उपनी सद्रे उसी में से सत्तमे हो जयते सब्त लिया गया है तो टी ऑप्शन करिक्ट है दिर पूछ रहा है कि रामा अपसका नुजाचारी किससे रिलेटिड़ है गति से बखति से द्वेतवात तो बताई इसमें से कौन सा सही होजाएगा तो यहां आपके रामानुजा चारे हैं वो विशिष्टा द्वैत्वात से रिलेटेड़ हुरे है आपका सी ऐॉप्श गारण फूछ रहा है कि किस धृफभारती राज में उत्तम ग्राम प्रशाशन था यानि कि जो ग्राम प्रशाशन था वो उत्तम यानि कि बहुत ही अच्छी कंडिशन पे था option आपके पास chair, चालू के चोल या वातापी तो बताएए इसमें से right option कौन सा हो जाएगा तो यहाँ आपका C option साही हो जाएगा कि चोल वंस के जो सासक थे दच्छिल भारती राज थे उसमें उत्तम ग्राम प्रशाशन था ग्राम बतल गाउं से related, वीले से related था यहाँ आपका C option correct है यहाँ आपका C option correct हो जाएगा दिलवाडा का जयन मंदिर राजस्थान में इस्थित है पिर कह रहा है कि बुद्ध ने जो अपने उप्देश दिये गौतम बुद्ध जी ने वो किस से related थे आत्म संबंधी विवाद से related थे, ब्रह्मबचर से related थे, धार्मिक कर्मकान से related थे या आचरन की सुद्धता वो पवित्रता से related थे यह कोशन कई बार repeat हुआ है तो इसे ध्यान से पढ़िएगा तो यहाँ जो important हो जाएगा, यहाँ जो मतलब की आपका right option हो जाएगा, हो जाएगा option number D भगवान बुध ने आचरन की सुद्धता वो पवित्रता से related थे उपदैस दिये, धार्मिक कर्म, कान्ड या आत्मा संबंधी विवाद इन से related थे, इनोंने आचरन की सुद्धता वो पवित्रता को सर्वशेस्ट रखा और उसी से related इहोंने उपदैस दिये थे तो यहां आपका D option correct है फिर पूछ रहा है कि चालुक्यों की राजधानी कहां थी वातापी, सरावस्ती, काची या कन्नोस यहां बताएं right option कौन सा हो जाएगा तो यहां आपका A option correct हो जाएगा चालुक्यों की जो राजधानी थी वो वातापी थी A option correct है इस question देखते हैं इस question में बूछ रहा है कि संसार आइस्तिर हर और छड़िक है का निम्मे से किस से सम्मद है देखे जो धर्म थे कई सारे धर्म जिए जायन धर्म हो गया वेदान्त में अलग सिच्छा दी गई है गीता में भी सिच्छा दी गई है तो संसार आईस्तिर और छडिक है यह जो सिछा है यह जो मत है यह किस से related है बौत धर्म से, जैन धर्म से गीता से या वेदान से तो अगर आपने जैन धर्म बौत धर्म अच्छे से पढ़ा है तो आप आसानी से बता देंगे तो यह जो उपदेश था यह जो statement था यह सब्द जो थे यह बौत धर्म से related थे क्योंकि गौतम बुद्ध ने इस पर आच्रण के सुधता पर फोकस किया, तो संसार आईस्तिर है और छडिक है कि गौतम बुद्ध ने कहा था और जब गौतम बुद्ध के भीजे गया थे थे चीन में वो किसके कारकाल में भीजे गया थे option आपके पास कुलोत्तुं फस्ट, राजेंद फस्ट, राजराज फस्ट या राजाधिराज फस्ट तो आपको बताना है इसमें से right option कौन सा हो जाएगा तो चीन में भेजे गया थे ना भारत में यहाँ चीन की बात कीजा रही है तो नाम से आप बेसिक सा लॉजिक लगा सकते हैं कि यहाँ कुलोत्तुं क्या है एक चीनी नाम है तो यहाँ यह option करेक्ट हो जाएगी 72 व्यापारी जो चीन में भेजे गया थे वो कुलोत्तुं के कारकाल में भेजे गया थे तो यहाँ आपका यह option करेक्ट है फिर पूछ रहा है कि प्रारम भी गड़तंत्र में कौन सा नहीं था ताक कि लिच्वी, यवधे, उपरियोगत सभी यानि कि जो आपके 16 महा जनपत थे उनमें से कुछ महा जनपत यह ऐसे थे जो गड़तंत्र थे नहीं तो बाकी में राजतंत्र था गड़तंत्र मतलब लोगों का तंत्र जनता का राजा और राजतंत्र में क्या होता था कि राजा ही सर्वोपरी होता था लेकिन गड़तंत्र में राजा सर्वोपरी नहीं होता था importance थी राजा की, लेकिन साथ ही साथ लोगों की भी importance थी तो वही बुछ राएं कि गरतंतर में कौन सा नहीं था सिर्फ कुछ राजी ही उनमें सामील थे तो इनमें तीन का नाम बताया हुआ है उसने से एक काप को बतायाना थे कि कौन इनमें नहीं था तो यहाँ आपका जो right option हो जाएगा वो हो जाएगा option number C यह उधे जो थे वो गरतंत्र में नहीं थे इसके अलावा शाक के लिच्वी यह प्रारम भी गरतंत्र में आते हैं तो यहाँ आपका C option correct हो जाएगा क्योंकि यहाँ negative उचा गया है इस question देखते हैं इस question में कहा रहा है कि जो यहाँ है वो अन्यत्र भी है जो यहाँ नहीं है वो कहीं नहीं है यह निम में से किस ग्रंथ में कहा गया है रामायन, महाभारत, गीता या राश्तरंगडी तो right option बताएगे तो यह जो कहा गया है यह महाभारत में कहा गया है कि जो यहां है वह अन्यत्र भी है और जो यहां नहीं है वो कहीं नहीं है तो यह वर्ड महाभारत से लेटेड़ होते हैं आपका B option correct हो जाएगा इस question देखते हैं इस question में कहा रहा है कि हिंदू विधी द्वारा मानने कर कितना था ने कि हिंदू विधी के द्वारा जो मानने क जाएगा उपज का एक तिहाई भाग या उपज का एक चोथाई भाग गैस यहां आपका B option correct हो जाएगा उपज का छठा भाग एक मानने कर था हिंदू विधी के द्वारा यानिकि इतना राजा को देना ही होता था किसान जो भी उगाते थे अपने खेतों में या जो भी production ह होता था व्यापारी जो भी कमाते थे उन्हें उसका छठा भाग राजा को करके रूप में देना पड़ता था यहां भी option correct हो जाएगा जो कि सारनात में हैं बुद्ध द्वारा दिया गया प्रथम उगदेश निम में से किस नाम से जाना जाता है यानि कि गौतम बुद्ध किस नाम से जाना जाता है यह पूछ रहा है क्योंकि महत्मा भुद्ध की जीवन से रिलेटेड कुछ घटनाओं को एक एक नाम दे दिया गया जैसे कि हुएम महत्म भुद्ध का जन्म उन्होंने अपना घ्रहता त्याग कभ किया उन्हें ज्ञान की प्राप्ती कभ हुई और उनकी म्रत्यू कब हुई, इन सभी चारों घटनाओं को अलगलग नाम दिया गया है, तो यहां प्रधम उपदेश की बात की जा रही है, आपके पास महाभीनिस करमण, धर्म चक्र प्रवर्दन, धर्म ज्यान दर्शन या धम चक शुत्र, बताईए इसमें से कौन सा सभीता के बारे में निमे'll से कौन सा कत्र असत्य है, सभीता क्या थी एक नघरिय सभीता थी, कई सारी विशेचत, सभीता में फईन्टों से बने हुए थे, पकी नालियां थी, चौराहे भी थे, और उसके बार मतलब बहुत अच्छी ववश्ता एक नगरिये दिया थी, त सुर्दर विवस्था थी बिल्कुल सही बात है सिंदु सब्विता में नालियों के सुर्दर पक्की सड़के थी पक्की नालिया थी यह option तो correct हो जाएगा फिर कहरा है कि व्यापार और वाड़िज उन्नत दशामे था यह भी एकदम सही है सिंदु सब्विता के लोग व्याप करते थे और उसके बाद उनका जो व्यापार था उन्नत दशामे था तीसरा सबसे important मात्र देवी की उपासना की जाती थी सिंदु सब्विता के लोग लोहे से परचित नहीं थे लोहे का जो परिचय हुआ वो उत्तरवैदिक काल में हुआ जब महाजनपत का इतना विस्तार क्या हुआ लोहे की वज़े से हुआ क्योंकि जब उत्तरवैदिक काल आते आते लोहे का उपयोग होने लगा जब लोहे का इस्तमाल होने लगा तो पहले लोगों ने क्रशिकारे में किया जब क्रशिकारे में किया तो उत्पादन जादा बढ़ा अब जिस देश का उत्पादन जितना अधिक होगा जितना प्रोडक्शन होगा उतनी ही जादा इंकम भी आएगी इंकम के सोर्सेस बढ़ेंगे तो और भी जादा विवस्थाएं बढ़ेंगी तो लोग लोहे से परिचित नहीं थे किसमें सिंदु सब्विता के काल में रिख्वैदिक तब भी परिचित नहीं थे ये आपका उत्तरवैदिक काल में लोगों का परिचय लोहे से हुआ तो डी ऑप्शन यहां करेक्ट हो जाएगा क्योंकि यहां निगेटिव पूछ रहे हैं फिर पूछ दिनार है वो गुप्त कालिन स्वड मुद्रा है है गुप्त कालिन स्वड मुद्रा मतलब किसी गुप्त काल में जो स्वड मुद्रा था वो भी दिनार कहा जाता था किसी और काल की बात की जा रहा होगा तो यहां गुप्त काल की बात की जा रही है श्वड मुद्रा की तो यहां जो आपका right option हो जाएगा वो हो जाएगा option number B मुत्रा राच्छस की जो लेखाक है वो है विशाक दक्त तो यहां B option correct है पूछ रहा है कि समराठ हर्ष ने अपनी राजधानी थानेश्वर से कहां इस्थांतरित की थी प्रियाग, दिल्ली, कर्नौज या राजग्रफ यहां guys जो आपका right option हो जाएगा वो हो जाएगा कर्नौज समराठ हर्ष जो थे उन्हें अपनी राजधानी थानेश्वर से कर्नौज इस्थांतरित की थी तो यहां आपका C option एक्दम correct हो जाएगा इस question देखते हैं Just a minute इस question में आपसे कह रहा है कि अंकोर वाट का मंदिर कहां पर इस्थित था पर इस्थित है अंकोर वाट का जो मंदिर है वो कहां इस्थित है इस थान आपसे पूछ रहा है चार option है जावा, सुमात्रा, कमबोडिया या चमपा यहाँ जो आपका right option हो जाएगा वो जाएगा कमबोडिया अंकोर वाट का जो मंदिर है वो कमबोडिया में इस्थित है तो यहाँ आपका C option इक्दम correct है इस question देखते हैं इस question में कहा रहा है कि विक्रम संबद कब से प्रारंबु हुआ 78 इसवी, 58 इसवी आपका B option इक्दम correct हो जाएगा निस question देखते है निस question में क्या दिया हुआ है एक तरफ एक तरफ आपको राजाओं के नाम दिये हो गए है और दूसरी तरफ उन्हीं से related कुछ activities दी हुई है और आपको क्या करना है सही मिलान करना है अब बताईए अक्बर का जो अक्बर का किस से मतलब की सही match हो जाएगा राइट आप्शन बताईए इसमें से कौन सा राइट आप्शन हो जाएगा तो यहाँ जो B option का है वो एकदम correct हो जाएगा यानि कि अक्बर चहल गानी अमीर के नाम से जाने जाते थे प्रतीक मुद्रा तो यहाँ आपका B option एकदम correct हो जाएगा इस question देखते हैं इस तरह मिलान करने वाले कई सारे question आ जाते हैं कभी कभी क्या होता है नदियों से related आ जाते हैं जैसे एक तरफ नदिया दी हुई होती है उनका प्राचीन नाम और एक तरफ आदू निकनाम दिया होता है और आपसे कहा दिया जाता है ही सही match कीजिए तो उस तरह matching के कई सारे question आते हैं और तभी आप matching सही कर पाएंगे जब आपको चीजें पता होंगी फिर आपको दो statement दिये हुए statement A और statement R statement A में क्या है एक statement दिया हुआ है और दूसरे में result दिया हुआ है और आपको बतारा है कि क्या इनमें से कौन सा सही हो जाएगा option क्या दिया हो statement राजी के मामले में सिवाजी एक मंत्री परिशत से परामर्श लेते थे उसके बाद रिजल्ट दिया हुआ है कि प्रतेक मंत्री अपने विभाग का स्वतनत प्रभार रखता था अब आपको यह बतारा है कि इन में से कौन सा सही हो जाएगा A, R, R दोनों सही है तथा R, A की सही व्याख्या करता है यह आपका B option correct हो जाएगा A और R दोनों सही है परन्तु R, A की सही व्याख्या नहीं करता है फिर तीसरा है A सही है परन्तु R गलत है यहाँ आपका जो सही option हो जाएगा वो option number C हो जाएगा A statement सही है कि राजी के मामले में सिवाजी एक मंत्र परसे से परामर्श लेते थे लेकिन प्रतेक मंत्री अपने विभाग का स्वतंत्र प्रभार रखता था यह सही नहीं है स्वतंतरता मत्र की एकदम स्वतंतरता नहीं थी आपको अधिकार है चीजे आपको manage करनी है लेकिन जो main judge होते थे वो सिवाजी को मारा जाता था यहां कि अपने according कोई भी चीज नहीं कर सकते हो तो यहां आपका C option correct हो जाएगा इसकुशन कहरा है कि जवाबित थे यानि जवाबित क्या थे प्रश्रमदित कानून थे, राज्य कानून थे, इन दो से सम्बदित मामले होते थे या इन में से कोई नहीं तो यहां आपका जो राइट option है वो है option number B जवाबित एक राज्य कानून थे, तो यहां आपका B option correct हो जाएगा फिर इस statement दिया हुआ है कि अलाउद दीन के दच्छडी अभियान धन प्राप्ति की अभियान थे कारण दिया हुआ है कि वह दच्छडी राज्यों को कबजे में करना चाहता था बताए इन में से कौन सा सही हो जाएगा A और R दोनों सही है तो था R A की सही व्याक्था करता है A और R दोनों सही है परन्तु R A की सही व्याक्था नहीं करता A सही है परंदु R गलत है A गलत है परंदु R सही है तो यहां आपका C option करेक्ट हो जाएगा अलाव दिन के दच्छडी अभियान धन प्राप्ति के अभियान थे बिल्कुल सही बात है लेकिन वह दच्छडी राज्यों को कबजे में करना चाहता था यह स्टेट्मेंट सही नहीं है तो इस वज़े से यहां C option करेक्ट हो जाएगा पूछ रहा है कि सूची फस्स तथा सूची सेकंड को सुमीलिक कीजिए यानि कि आपको फिर से मैचिंग करना है देखते हैं कि क्या है मैचिंग यानि कि क्या दिया हुआ है अब बताईए कि फिरोज तूगलक से रिलेटेट क्या था यानि कि एक तरफ आपको राजाओं के नाम दिये हुए है और दूसरे तरफ उनी से रिलेटेट अक्टिविटीज दी हुई है कि उन्होंने अपने टाइम पे क्या किया क्या कौन फेमस था तो ये सारी चीज़े दी हुई है और आपको बताना है कि इन में से सही ऑप्षन कौन सा हो जाएगा देखिए जो फिरोज तूगलक थे वो किस से रिलेटेट थे सर्टॉमस रो और जो बलबन था वो आपके दिवाने लियासत से रिलेट था जो अलाउद दीन थे वो नरोज थे और जहां गिन नहरों का निर्माड यानि नहरों का निर्माड सबसे पहले किस ने करवाया था जहां गिन ने करवाया था तो यहां डी ऑप्षन तो इसरे से मैच हो जाएगा और अलाउद दीन किस से मैच हो जाएगे नौरोज से बलबन दिवाने रियाशो तो फिरोज तुगलर सर टामस रूप तो यहां आजो आपका राइट टू ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नमबर बी हो जाएगा यहां हमने फर्स सुची को सेकंड सुची से सही सही सुमेलिक कर दिया है सही मैश कर दिया है तो इस कोई भी पॉब्म है तो आप उसे कमेंट करके पूर सकते हैं अब एक्जाम क्या है डे बाइडे नए परटन आते रहते हैं और नए परटन में यही है कि आपका मैचिंग से रलेटिट कई सारी कोश्चन सा सकते हैं तो इस तरह आप अगर डीटेल में पढ़े होंगे तो आ भी आप गॉर्मेंट कॉलिज पापाएंगी कि मिलेगा क्योंकि बहुत जादा गॉर्मेंट सीटे नहीं होती दस जार गॉर्मेंट सीटे हैं और बच्चे दस लाग होते हैं तो कॉम्पिटिशन बहुत जादा हाई है और इसके लिए आपको बहुत ही अच्छी कि प्लीज वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सिस्क्राइब करने क्योंकि यहां आपको डेली वीडियो मिलते रहेंगे और सब्जिक्ट वाइज हम प्रपरेशन करेंगे यह नहीं कि पहले हमने हिस्ट्री के कुछ क्वश्चन किया फिर जोग्राफी के कर रहे हैं पॉ चीज़ें वन बाई वन डिसकस करेंगे तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दें और चानल को सिस्क्राइब कर दें थैंक यू